टीवी के पॉपलर अक्टर शक्ती अरोडा इन दिनों कलर्स के शोव सिलसला बदलते रिष्टों का में नजर आ रहे हैं अब अपनी इस रिपोर्ट में हम आपको बताने जा रहे हैं शक्ती के जिन्दगी से जुड़ी कुछ अंजानी बातें जिनके बारे में आप नहीं जानते होंगे तो आईए जानते हैं पहली बार शोव मेरी आशिकी तुमसे ही ने बदल दी जिन्दगी जिहां वैसे तो जो शक्ती के बारे में जानते हैं वो ये ज़रूर जानते होंगे कि शक्ती कई पॉपिलर शोव में बता और सपोर्टिंग लीड नज़र आ चुके हैं लेगिन कलर्स के शोव मेरी आशिकी तुमसे ही ने शक्ती के जिन्दगी ही बदल दी सारह तक इंडस्टी में काम करने के बाद इस शो में शक्ती को लीड रोल मिला और उसके बाद वो घर खर में पहचाने चाने लगे दूसरी बाद वेटरन आक्टर चंदर शेखर के नाती है शक्ती शक्ती अरोडा के नाना चंदर शेखर 1950s के दौर में बॉलिवूट के नामी स्टार रहे हैं और उन्होंने स्ट्रीट सिंगर और रुस्तमे बगदार जैसी कई बॉलिवूट फिल्मों में काम किया है लेकिन शक्ती अरोडा ने कभी भी अपने बॉलिवूट कनेक्शन का फाइदा अपने करियर में नहीं उठाया बल्कि कड़ी मेहनत से ही उन्होंने आज ये मुकाम हासिल किया है तीसरी बाद शो तेरे लिए से मिली पहचान वैसे तो शो मेरी आशी के तुम से ही शक्ती के करियर में मील का पत्थर साबित हुआ लेकिन साल 2010 में आई सीरियल तेरे लिए से शक्ती को धीरे धीरे पहचान मिली शुरू हो गई थी और फिर इसके बाद ही उन्होंने कई सीरियल में छोटे मोजे रोल किये आपको जानकर हैरानी होगी कि शक्ती को टेरो कार्ट पढ़ने का भी शौक है साथ ही वो इसे प्रोफेशनली भी किया करते थे लेकिन आक्टिंग में आगे बढ़ने के बाद वो बिजी होते गए और उन्हें टेरो कार्ट छोड़ना पड़ा पांच भी बाद खराब कपड़े संभाल कर रखते हैं शक्ती शायद आप नहीं जाते होंगे कि शक्ती आज भी अपने पुराने खराब कपड़े नहीं फैकते बलकि उन्हें संभाल कर रखते हैं हालाकि उनके घरवालों को उनकी यादत बिल्कुल पसंद नहीं लेकिन फिर भी वो ऐसा ही करते हैं और छटी बार तेरी लिए के सेट पर हुई अरधांगरी नेहा से मुलाकात जो लोग नहीं जानते उन्हें हम बता दें कि जो तेरी लिए के सेट पर ही शक्ति के पहली मुलाकात अपनी पत्ती नेहा सक्सेना से हुई थी शुरू में तो दोनों ने एक दूसरे को खूब अखुरू समझा लेकिन वक्त के साथ वो एक दूसरे को पसंद करने लगे और आज दोनों happily married हैं तो ये थी शक्ति के जिंदिगी से जुड़ी कुछ अंजानी बाते नीचे कमें सेक्शन में आप हमें ये भी बताएए कि और किस स्टार्स के बारे में आप जाना चाहेंगे